सभी को नमस्कार। जैसा कि हमें पता है कि जाड़े की मुख्य जो सब्ज़ी फ़सल हैं, उनमें हमारा मटर हो गया, गोभी वर्गीय सब्ज़ी हो गया, जैसे पत्ता गोभी, फूल गोभी, गांठ गोभी, उसके बाद पत्तेदार सब्ज़ियाँ, जैसे हरे पत्तेदार सब्ज़ियाँ, पालक हो गई, मेथी हो गई, धनिया हो गई, उसके अलावे टमाटर हो गई, जड़ वाली सब्ज़ियाँ जैसे गाजर, मूली, चुकंदर, शलजम, इसके अलावे हम टमाटर की कर सकते हैं, कद्दू वर्गीय सब्ज़ी का भी खेती कर सकते हैं।
जानकार कहते हैं कि सब्जी की अगर हम बात करें तो तापमान में कमी को देखते हुए सब्जियों में सिंचाई शाम के समय करना चाहिए। यह फसलों को संभावित पाले और शीतलहर से बचाने में मददगार होती है। इस मौसम में किसान सब्जियों की निराई गुड़ाई करके खरपतवारों को नष्ट कर दें। सब्जियों की फसल में सिंचाई करें और उसके बाद संतुलित उर्वरकों का उपयोग करें।
तो अच्छी फ़सल लेने के लिए हमें मिट्टी में खेत की तैयारी करते समय 200 से 250 क्विंटल प्रति हेक्टेयर सड़ी गोबर की खाद मिलानी चाहिए। उसी प्रकार नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास के रूप में हमें यूरिया, डीएपी और एमओपी लेना चाहिए। अगर हम मिट्टी जाँच करा लें तो बहुत अच्छी है, नहीं तो फ़सल के हिसाब से हमें पोषक तत्व प्रबंधन बहुत ज़रूरी है। जैसे हम मान लेते हैं गोभी वर्गीय सब्ज़ी, तो गोभी वर्गीय सब्जियों में यूरिया, डीएपी, पोटास के अलावे अन्य पोषक तत्व हैं जैसे बोरान और मोलिब्डेनम, इसकी कमी पाई जाती है फूल गोभी, पत्ता गोभी में, जिससे हमें अच्छा फसल नहीं मिलता है। तो उसके प्रबंधन हेतु खेत की तैयारी करते समय 10 से 15 केजी प्रति हेक्टेयर बोरान या मोलिब्डेनम हमें मिट्टी में मिलाना चाहिए। अगर हम फसल लगा चुके हैं तो 2 से 3 ग्राम प्रति लीटर पानी में उसे मिला के हमें छिड़काव करनी चाहिए।
राज्य के कई हिस्सों में इस समय कड़ाके की ठंड पड़नी शुरू हो जाती है और ऐसी स्थिति में सब्जियों की देखभाल, उनकी फसलों की देखभाल बहुत ज़रूरी होती है। पाले के असर से बचाने के लिए बहुत ज़्यादा सावधानी की ज़रूरत होती है।